नमस्कार, मैं अर्चना और आप देख रहे हैं NTV Nishpaksh. रोजगार मेला में पीएम मोदी बोले, हमारी सरकार जो कहती है वो करती है। ये रोजगार मेला हमारे सुशासन की पहचान। दरअसल पीएम मोदी आज भर्ती अभियान रोजगार मेला के तहत करीब इकहत्तर हजार युवाओं को नियुक्ति पत्र सौंपेंगे। इस अवसर पर प्रधानमंत्री युवाओं को वीडियो कॉन्फ्रेंस के माध्यम से संबोधित भी करेंगे। प्रधानमंत्री की प्रतिबद्धता पूरी करने की दिशा में रोजगार मेला महत्वपूर्ण कदम है। पीएम नरेंद्र मोदी ने कार्यक्रम की शुरुआत में वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए सरकारी विभागों और संगठनों में नई भर्ती किए गए लोगों के साथ बातचीत की। पीएम ने इस अवसर पर युवाओं को वीडियो कॉन्फ्रेंस के माध्यम से संबोधित भी किया। उन्होंने कहा कि अब केंद्र सरकार की भर्ती प्रक्रियाओं में बदलाव हुए हैं। अब केंद्र सरकार में भर्ती प्रक्रिया अधिक समयबद्ध और सुव्यवस्थित है। उन्होंने आगे कहा कि देश भर से चयनित युवाओं को भारत सरकार तहत जूनियर इंजीनियर, लोको पायलट, तकनीशियन, निरीक्षक, उप निरीक्षक, कांस्टेबल, स्टेनोग्राफ, एमटीएस जैसे विभिन्न पदों पर तैनाती दी जाएगी। प्रधानमंत्री पिछले साल 22 अक्टूबर को 10 लाख लोगों की भर्ती के लिए रोजगार मेला शुरू किया था और बेरोजगारी के मुद्दे पर विपक्ष की लगातार आलोचनाओं के बीच पिछले आठ वर्षों में रोजगार सृजित करने के लिए अपनी सरकार के प्रयासों को रेखांकित किया था। मेले में कुल 45 मंत्रियों ने हिस्सा लिया था, जिनमें धर्मेंद्र प्रधान, पीयूष गोयल, हरदीप पुरी, अनुराग ठाकुर और अन्य वरिष्ठ मंत्री शामिल हुए थे। तमाम ऐसी ही खबरों के लिए आप देखते रहिए NTV Nishpaksh.